Hello my dear students, welcome to Magnet Brains. This is your GK teacher Shilpi Tiwari और आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जो करने वाले हैं, जो आपका भी बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और उसका नाम है cricket world. Okay, so children, cricket तो सभी का बहुत ही फेवरेट स्पोर्ट होता है, राइट? ऑल्दो हमारी कंट्री का नेशनल गेम हॉकी है, लेकिन क्रिकेट का फैन बेस हॉकी से भी ज़्यादा है। हर एक वो इंसान जिसे स्पोर्ट में थोड़ा भी इंटरेस्ट है, क्रिकेट ज़रूर देखता है। ओके, और वो चाहे किसी भी फॉर्म का क्रिकेट हो, वो चाहे ट्वेंटी ट्वेंटी हो, वो चाहे ओडीआई हो, वो चाहे टेस्ट मैच हो, क्रिकेट का भूत नहीं उतरता चिल्ड्रन। और अगर क्रिकेट मैच हो तो सौ काम छोड़ के भी लोग क्रिकेट मैच ज़रूर देखते हैं। आप भी देखते होंगे। आप जब शाम को खेलने जाते होंगे तो आपका पहला प्रेफरेंस यही होता होगा, क्रिकेट खेलते हैं, राइट? तो चिल्ड्रन, क्रिकेट इंडिया का बहुत ही फेवरेट स्पोर्ट है, सब लोग बहुत पसंद करते हैं इसे खेलना और साथ में इसे देखना। इसलिए हमारे क्रिकेट प्लेयर्स एक तरह से लोगों के क्या हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा फेवरेट हो जाते हैं, फैन फॉलोइंग उनकी बहुत ज़्यादा हो जाती है चिल्ड्रन। लेकिन पूरी दुनिया में ही क्रिकेट बहुत मशहूर है। वर्ल्ड कप देखो कितनी सारी कंट्रीज खेलती हैं साथ में, है कि नहीं? और भी बहुत सारे कप्स, ट्रॉफीज, टूर्नामेंट्स चलते रहते हैं जहाँ पे एक दो तीन कंट्रीज मिलजुल के खेलती रहती है, मतलब पूरे साल क्रिकेट होता ही रहता है। लेकिन चिल्ड्रन, ये सारे क्रिकेट्स में से कुछ प्लेयर्स जो होते हैं वो होते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्लेयर्स, है कि नहीं? उन्होंने कुछ एक्स्ट्रा ही अचीव कर लिया होता है और इसलिए उनकी फैन फॉलोइंग बाकी क्रिकेटर्स से कुछ ज़्यादा ही बड़ी हो जाती है, राइट? वो चाहे क्रिकेट खेलना एक टाइम के बाद छोड़ दें, रिटायर हो जाएं, लोग उन्हें भूलते नहीं हैं, उन्हें याद रखते हैं और वो एक तरह से इंस्पिरेशन हो जाते हैं। लोग एग्जाम्पल सेट करते हैं कि यार वो था तो क्या खेलता था, वो प्लेयर की बात ही कुछ अलग थी, है कि नहीं? तो चिल्ड्रन, आज इस चैप्टर cricket world में हम कुछ उन लोगों के बारे में बात करने वाले हैं जिन्होंने क्रिकेट जगत में इतिहास रच दिया, हिस्ट्री बना दी और लोग चाहे कितने साल हो जाएं उस प्लेयर को नहीं भूलते हैं और एग्जाम्पल सेट करते हैं, राइट? तो चिल्ड्रन, आज हम पूरी दुनिया के ही, सिर्फ इंडिया के ही नहीं, हम पूरी दुनिया के कुछ उन क्रिकेटर्स के बारे में बातें करेंगे कि what all things they did in cricket and how people remember them till date. Okay, तो very interesting topic children. Question आता है कभी कभी जीके में कि ऐसा कौन सा क्रिकेटर था जो अपने पूरे क्रिकेट लाइफ टाइम में पंद्रह हजार रन्स बनाए, तो ऐसे क्वेश्चन के आंसर पता होना चाहिए ना, है कि नहीं? ठीक है, मालूम होता है आपको, I understand, but the children, her cricket player के बारे में नहीं मालूम हो सकता ना। तो हमने कुछ गिने चुने क्रिकेटर्स पूरी क्रिकेट जगत से यहाँ पर इकट्ठा किए हैं आपके लिए। कुछ आप हमसे पढ़िए और कुछ अपना जीके बाद में और भी बढ़ाते रहिए, क्योंकि जीके का कोई अंत नहीं होता, Okay, so children, let's start the topic cricket world and know something about some favorite cricketers of the world. Okay, so let's start. लो, पहले ही क्रिकेटर सभी के फेवरेट हैं और इंडिया के तो कुछ ज़्यादा ही फेवरेट है क्योंकि इंडिया के ही क्रिकेटर हैं और नाम है इनका सचिन रमेश तेंदुलकर, जिन्हें हम sachin tendulkar, मास्टर ब्लास्टर sachin tendulkar के नाम से भी जानते हैं। Okay, so children, Sachin Ramesh Tendulkar, he was born, he is born in 24th April 1973. कब born किए? 24th April 1973. Is an Indian former international cricketer who captained the Indian national team. Okay children, तो चिल्ड्रन इंटरनेशनल क्रिकेटर भी थे और बहुत इंडिया बार इंडिया की टीम को क्या किया है, कैप्टेंसी भी करी है, कैप्टन भी रह चुके हैं। Okay, so children international cricket तो खेला ही है और बहुत नाम कमाया है, लोग इनके नाम से ही डरते थे और साथ ही साथ इंडिया की टीम को चिल्ड्रन उन्होंने एज ए कैप्टन कमांड भी किया है। ओके, तो इस तरह से ये बहुत ज़्यादा फेमस क्रिकेटर हैं और चिल्ड्रन बहुत ज़्यादा इन्होंने नाम भी कमाया है as a batsman. He is regarded as one of the greatest batsmen in the history of cricket. Definitely true children, पूरे हिस्ट्री ऑफ क्रिकेट में इन्हें as a greatest batsman regard दिया जाता है, माने जाना जाता है। आप किसी से भी पूछ लो ऑल ओवर द वर्ल्ड, जिनको भी क्रिकेट के बारे में थोड़ा बहुत भी ज्ञान होगा उन्हें sachin tendulkar के बारे में पता ही होगा। Okay, so children, he is regarded as one of the greatest batsman in the history of cricket. Clear? Okay. He is the all-time highest run scorer in both ODI and Test format with more than 18,000 runs and 15,000 runs respectively in total. So children, पूरे टाइम में he was the highest run scorer, मतलब सबसे ज्यादा रन बनाने वाले ये हाईएस्ट रन स्कोरर थे दोनों ही फॉर्मेट में। कौन-कौन से फॉर्मेट में? वनडे इंटरनेशनल में और टेस्ट फॉर्मेट में, मतलब दोनों ही फॉर्मेट ऑफ द क्रिकेट में he is the highest run scorer batsman. कितने? With more than 18,000 runs and 15,000 runs respectively. 18,000 ODI बनाए और टेस्ट फॉर्मेट में 15,000 रन्स बनाए और हाईएस्ट रन स्कोरर हैं children. Okay, he also holds the record for receiving most of most men of the match awards in international cricket with all forms combined. Also children, ये होल्ड करते हैं रिकॉर्ड सबसे ज्यादा man of the match awards पाने के।
जब क्रिकेट होता है, कोई गेम खत्म होता है, तो लास्ट में जब आप जाते हो, सीरीज देखते हो पूरा, जब उनका सेरेमनी चलती है, तो you wait ना किसको मैन ऑफ द मैच मिलेगा, भाई किसने पूरा मैच का भार अपने ऊपर उठाया हुआ था और बहुत अच्छा काम किया। उस तरह के सेरेमनी में children man of the match में sachin tendulkar, रिकॉर्ड है उनका कि उन्होंने सबसे ज्यादा man of the match awards receive किए हैं। ऑब्वियसली सबसे ग्रेटेस्ट, अ, आपके इंडियन बैट्समैन रहे हैं, क्रिकेटर रहे हैं, तो man of the match awards तो मिलना बिल्कुल पॉसिबल है। Okay, that too with all forms combined, वो चाहे टेस्ट हो, वो चाहे ओडीआई हो, वो चाहे टी ट्वेंटी हो, हर प्रकार के फॉर्मेट्स में इनको मैन ऑफ द मैच मिला है और अच्छा खासे नंबर में मिला है। He is sometimes referred to as the god of cricket in India, और इसलिए इंडिया में इन्हें क्रिकेट का भगवान भी कहा जाता है। Okay, Sachin Tendulkar is an emotional children, emotion है। अगर आप उच, उन क्रिकेट प्रेमियों से अगर आप पूछोगे कि sachin tendulkar क्या है, तो 100% they will say that he is the god of cricket. उनके जैसा खिलाड़ी न दोबारा कभी आया और ना ही कभी आएगा, ऐसा लोग कहते हैं जो बहुत ज़्यादा इनके क्या है, फैन है। ओके, सो ऑब्वियसली जो इंसान ने सारे फॉर्मेट्स में हाईएस्ट रन स्कोर किए हो, मैन ऑफ द मैच पाए हो, और साथ ही साथ इन्हें बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले हैं, in which the highest civilian award Padmashri भी इन्हें नवाजा गया है 1999 में। साथ में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड भी मिला है, अर्जुना अवार्ड भी मिला है। तो अब आप देखिए कि कितने सारे अवार्ड्स मिले हैं और साथ में क्रिकेट का इन्हें देवता भी कहा जाता है। तो कुछ तो बात रही होगी sachin tendulkar में, इसलिए इन्हें कहते हैं the greatest player in the cricket history. Okay, so Sachin Ramesh Tendulkar. Okay, now the next cricketer is your Brett Lee from Australia. Okay, so he is Brett Lee, born 8th November 1976, is an Australian former international cricketer children. तो ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेट में पहले खेला करते थे, फिर कुछ समय के बाद में क्या होता है, ये लोग रिटायरमेंट ले लेते हैं, है ना। So Australian former international cricketer, international player थे, who played all three formats of the game. इन्होंने भी सारे फॉर्मेट्स ऑफ द गेम खेले, हर प्रकार के फॉर्म जो क्रिकेट के होते हैं इन्होंने खेले हैं और काफी मशहूर प्लेयर थे ब्रेट ली। इंडिया में भी लोग इन्हें काफी ज्यादा पसंद किया करते थे। During his international career, Lee was recognized as one of the fastest bowlers in the world. Children, जब उनके इंटरनेशनल करियर में जब वो खेल रहे थे तो ली को fastest bowlers in the world recognise किया गया था। दुनिया का सबसे तेज गेंदबाज कौन? Brett Lee from Australia. और जब ऑस्ट्रेलिया के साथ में मैच हुआ करते थे और अगर ब्रेट ली क्रीज पे, क्रीज पे आ गए बॉलिंग करने के लिए, तो चिल्ड्रन सबकी धुकधुकी बनी रहती थी कि कहीं आउट ना हो जाए उनका प्लेयर, क्योंकि he was the fastest bowler, also a very great bowler children. Okay, so Brett Lee from Australia is the fastest bowler in the world. Okay, next one. Now the next player is from Sri Lanka. The name is Deshbandhu Sanath Teran Jayasuriya. Okay, so he belongs to belongs from Sri Lanka. जैसे ब्रेट ली ऑस्ट्रेलिया से खेलते थे, आपके जयसूर्या कहाँ से खेलते थे? श्रीलंका से। Born 30th June 1969 is a former Sri Lankan cricketer and a captain. तो चिल्ड्रन, ये क्रिकेटर आपके कैप्टन भी रह चुके हैं श्रीलंका के टीम के लिए। ओके, तो जब क्रिकेट खेलते हैं और अगर कभी किसी टीम के लिए कैप्टनसी करने को मिल जाती है तो प्लेयर के लिए अपने आप में ये बहुत बड़ी बात होती है। क्यों होती है? क्योंकि कैप्टनसी उसी को दी जाती है जो उसके लायक होता है, जो उसके काबिल होता है। और वो कब होता है? जब उसने कुछ अचीव किया होता है, कुछ उसने रिकॉर्ड्स बनाए होते हैं, तभी तो कैप्टनसी दे देंगे ना, ऐसे तो ना किसी को भी दे देंगे। उसी प्रकार से देशबंधु सनत तेरन जयसूर्या क्या है, श्रीलंका के क्रिकेटर रह चुके हैं और साथ ही साथ कैप्टनसी भी कर चुके हैं। He is credited for having revolutionized, revolutionized one-day international cricket with his explosive batting in the mid 1990s. Children, इनकी जो बैटिंग होती थी ना वो एक्सप्लोजिव होती थी, धुरंधर। एक बार अगर मारना शुरू कर दे तो रुकने का नाम ही नहीं लेना। ओके, और 1990s के टाइम की बात है, मिड में ये खेलते थे श्रीलंका के साथ में, और अगर आपके जयसूर्या मैच में आ गए खेलने के लिए तो बॉलर के लिए क्या थी, एक बहुत बड़ी एक टास्क हुआ करता था इनको आउट करना, क्योंकि सबको पता था कि एक बार अगर इन्होंने खेलना शुरू किया तो his bat will not stop. Explosive batting के लिए Jayasuriya was famous. Okay, which initiated the hard hitting modern day batting strategy of all nations. Okay children, और चिल्ड्रन इसी ने इनिशिएट किया कि आज के क्रिकेट में बैटिंग स्ट्रैटेजी ऐसी ही होनी चाहिए, एक्सप्लोजिव, माने कि अगर आप मारना शुरू करो तो यू शुड नॉट स्टॉप. और उन्हीं की ये स्ट्रैटेजी आज के मॉडर्न डे क्रिकेट में भी लोगों ने क्या करी, शुरू करी। लोग सोचते हैं कि इस तरह से बैट्समैन को टिके रहना चाहिए अपने क्रीज पे, राइट? जल्दी से कोई आउट ना कर सके। एक बार शुरू करा तो फिर बस लगाते ही चले गए चौके छक्के, राइट? सो जयसूर्या जो कि क्रिकेटर रह चुके हैं श्रीलंका से, batsman as well as he also did the captaincy for his Sri Lankan team, very good batsman. Okay, Considered one of the greatest attacking batsmen of all time, Jayasuriya is well known for his powerful striking and match-winning all-round performances in all formats of the game. तो ठीक है, कंसिडर्ड तो थे ही कि भैया बहुत ग्रेटेस्ट अटैकिंग बैट्समैन है, किसी प्रकार की बॉल फेंको इनको मारना ही मारना है, ठीक है, किसी भी प्रकार की बॉल फेंक दो, तुम फास्ट बॉलिंग कर दो, तुम स्लो कर दो, कुछ, कुछ, किसी प्रकार की कर दो, लेकिन इनको अटैक करना है और खूब एक्सप्लोजिव बैटिंग करनी है। Jayasuriya is well known for his powerful striking, मतलब इनकी स्ट्राइकिंग रेट के लिए भी इन्हें जाना जाता है। साथ ही साथ मैच विनिंग ऑलराउंड परफॉर्मेंस, भैया मैच को जीतेंगे, फील्डिंग भी बढ़िया करेंगे, मैच विनिंग परफॉर्मेंस के लिए भी जाना जाता है in all formats of the game. Game के हर एक फॉर्मेट के लिए अगर जयसूर्या है तो मैच विनिंग गेम होगा, ऐसा श्रीलंका की हिस्ट्री में था when he used to play from Sri Lanka. Jayasuriya was an allrounder, he was an allrounder children. Allrounder मतलब हरफन मौला, बैटिंग भी कर लेंगे, बॉलिंग भी कर लेंगे, फील्डिंग भी कर लेंगे। Who had an international cricket career that spread over 2 decades. Children, ये श्रीलंका की टीम में कितने साल तक टिके रहे? 2 डिकेड्स तक, माने 20 साल। 1 डिकेड इक्वल्स टू 10 इयर्स, तो 2 डिकेड्स। तो इतने ग्रेट प्लेयर थे कि लोग इनको क्या करते थे, लोग चाहते थे कि he should stay back in Sri Lankan team. एक तो ऑलराउंडर, हर फॉर्मेट में खेल लेते हैं, ओके, सारे बॉलर्स डरते हैं कि भाई इन्होंने अगर बैटिंग शुरू करी तो भाई रुकने का नाम नहीं लेना, and that made him stayed in the team for 2 decades. Okay, so he was Jayasuriya. Okay, he is the only player to score over 10,000 runs and capture more than 300 wickets in one day international cricket and is also regarded as one of the best all-rounders in the history of limited overs cricket. Jayasuriya created many world records during his career. तो चिल्ड्रन अपने पूरे करियर में इन्होंने बहुत सारे क्या बनाए हैं, वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बनाए, ठीक है। He is the only player to score over 10,000 runs, ठीक है, 10,000 runs and capture more than 300 wickets, क्योंकि बॉलर भी थे, ठीक है, ऑलराउंडर थे, तो 300 विकेट ले रहे हैं, 10,000 रन्स ले रहे हैं, किसमें, वन डे इंटरनेशनल क्रिकेट में।
और इन्हें कंसिडर किया गया बेस्ट ऑलराउंडर। मतलब होते हैं ना यार, देखो sachin tendulkar जैसे कहते हैं कि बेस्ट क्रिकेट बैट्समैन थे, कुछ क्रिकेटर होते हैं जो बॉलर्स जैसे ब्रेटली हो गया। जयसूर्या के पास में तीनों चीज की ताकत थी, तो इसलिए इन्हें पूरी दुनिया का बेस्ट ऑलराउंडर कहा जाता है कि जो बैटिंग भी कर ले, बॉलिंग भी कर ले और फील्डिंग भी कर ले। Jayasuriya created many world records और इसीलिए इन्होंने बहुत सारे वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बनाए, बॉलिंग में भी बनाए, बैटिंग में भी तो बना ही रहे थे, ठीक है। तो one of the greatest player of Sri Lankan team. Next is your Wasim Akram. Wasim Akram is a Pakistani cricket commentator, coach and former cricketer and captain of the Pakistan national team. तो चिल्ड्रन, वसीम अकरम कहाँ के प्लेयर थे? पाकिस्तान के। और आज की डेट में वो क्या करते हैं? कमेंट्रेट कमेंट्रेटिंग करते हैं, मतलब जब आपका गेम होता है तो पीछे से वॉइस नहीं आती है तो कमेंट्रिंग करते हैं, साथ में कोच भी करते हैं, मतलब अब जो करंट टीम खेल रही है उनको कोच भी करते हैं, सिखाते भी हैं। एंड फॉर्मर क्रिकेटर, अब क्रिकेटर तो थे ही तभी तो कर पा रहे हैं ना ये सारे काम। And captain of the Pakistan national cricket team, और कैप्टेंसी भी कर चुके हैं Wasim Akram, the greatest player of Pakistan cricket team. Akram is widely regarded as one of the greatest fast bowlers of all time और इन्हें children greatest fast bowlers of all time जाना गया है। वसीम अकरम की बॉलिंग और sachin tendulkar की बैटिंग के लिए लोग इंतजार किया करते थे ये डुओ का गेम देखने के लिए। Okay, so he was the greatest fast bowler, है ना, कुछ स्पिनर होते हैं बट वसीम अकरम क्या थे? फास्ट बॉलर थे, बहुत तेजी से गेंद फेंका करते थे। And several critics regard him as the greatest left arm fast bowler of cricket history. अब आप देखिए कि इन्हें क्या बोला जाता है, greatest left arm fast bowler. अपने लेफ्ट आर्म से बॉलिंग करने के लिए इन्हें फास्ट के लिए इन्हें बताया जाता है कि भाई बाएं हाथ से फास्ट बॉलिंग करा जाता था तो वो कौन करता था? वसीम अकरम, पाकिस्तानी क्रिकेटर। ठीक है, so Wasim Akram for Pakistan, the greatest fast bowler of team Pakistan. Next है your Brian Charles Lara from West Indies team. Okay, born 2nd May 1969, is a former international cricket widely acknowledged as one of the greatest batsmen of all time. Brian Lara के नाम से काफी ज्यादा फेमस है, बट इनका फुल नाम क्या है? Brian Charles Lara from West Indies. ठीक है, again he is also one of the greatest player of all time cricket children. कब बॉर्न हुए? 2nd May 1969।
He topped the test batting rankings on several occasions. भाई टेस्ट बैटिंग रैंकिंग में ये हमेशा से क्या रहे हैं, ऊपर रहे, टॉप करते थे हमेशा से। टेस्ट, टेस्ट मैच में खेलना भी अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है और टिके रहना उसको भी बहुत बड़ी बात होती है। ब्रायन लारा हमेशा टॉप किया करते थे टेस्ट बैटिंग के लिए, ठीक है। On several occasions and hold several cricketing records, और बहुत सारे इन्होंने भी क्रिकेट रिकॉर्ड्स बनाए हुए हैं, including the record for the highest individual score in first class cricket. Highest individual score मतलब खुद का अपना एक स्कोर हाईएस्ट इनके नाम पर है। तो इन्होंने बहुत सारे रिकॉर्ड्स बनाए हैं, साथ ही साथ इन्होंने सबसे ज्यादा हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर बनाया है फर्स्ट क्लास क्रिकेट में, Brian Lara. Brian Lara with more than 22,000 international runs is considered as one of the best batsmen to have ever played the game. So children, Brian Lara ने कितने रन्स बनाए? 22,000 रन्स इंटरनेशनल रन्स, जिसे कंसिडर किया जाता है one of the best batsman के लिए। भाई अगर सबसे अच्छा बैट्समैन है, बेस्ट बैट्समैन है, तो रन्स भी तो उसके बेस्ट ही होंगे ना। और इनके 22,000 रन्स के लिए इन्हें कंसिडर किया जाता है best batsman ever played the game. Game खेलने के लिए, एवर प्लेड द गेम के लिए 22,000 रन्स ब्रायन लारा के नाम है और इसलिए इन्हें cricket world का सबसे बड़ा प्लेयर भी कहा जाता है। Okay, so Brian Charles Lara used to play from West Indies team. Now Mahendra Singh Dhoni, again from which team? India. Mahendra Singh Dhoni is an Indian former professional cricketer who was captain of the Indian national cricket team in limited overs formats from 2007 to 2017 and in test cricket from 2008 to 2014. A very successful captain of India. इनकी कैप्टनसी में इंडिया ने बहुत सारे टूर्नामेंट्स जीते हैं, बहुत सारी सीरीज जीती है। Okay, so Mahendra Singh Dhoni captain रह चुके हैं इंडियन नेशनल क्रिकेट टीम के और 2007 से 2017 तक इन्होंने चिल्ड्रन क्या है कैप्टेंसी संभाली of ODIs and test cricket from 2008 to 2014। ठीक है, and a very successful captain of India. He is a right handed wicket keeper batsman. Wicket keeper भी थे। अगर आपने देखे हैं कुछ साल पुराने मैचेस तो आपने महेंद्र सिंह धोनी को देखा होगा, तो वो साथ में क्या किया करते थे, बैटिंग तो थे ही, बैट्समैन तो अच्छे थे ही, साथ ही साथ वो विकेट कीपिंग भी करते थे और इनकी विकेट कीपिंग जैसा विकेट कीपर आज तक इंडिया की टीम में नहीं उतरा है। Okay, a very good wicket keeper.
Mahendra Singh Dhoni is one of the most popular cricketers of India who captained the team from 2007 to 2016. बहुत ज़्यादा पॉपुलर क्रिकेट और इसलिए इनके नाम पे मूवी बनी गई, बहुत सारे इन्हें अवार्ड्स भी दिए गए हैं चिल्ड्रन। सो महेंद्र सिंह धोनी को लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, बहुत ज़्यादा इनकी फैन फॉलोइंग है और इनका जो एक नेचर था, माने काम, एकदम शांत रह के कैप्टनसी करना, वो चिल्ड्रन आज तक किसी ने भी नहीं सीखा। शांत में भी, प्रेशर में भी खेल सकते थे और इंडिया को जीत तक ले जाते थे। Okay, so very successful captain of Indian cricket history, Mahendra Singh Dhoni. Dhoni is considered as one of the best wicket keepers in world cricket and is also one of the finest captains India has ever had. Dhoni को कंसिडर किया जाता है best wicket keepers in world cricket, दुनिया के, है ना, इंडिया के क्रिकेट में ही नहीं, दुनिया के क्रिकेट में धोनी को क्या किया जाता है, कंसिडर किया जाता है बेस्ट विकेट कीपर के लिए। और इन्हें ऑल्सो कंसिडर करते हैं फाइनेस्ट कैप्टन। जैसे कि मैंने बोला कि he used to know how to play in the pressure. बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो प्रेशर में नहीं खेल पाते, टेंशन में नहीं होता उनसे, डिसीजंस नहीं ले पाते सही, ओके। लेकिन महेंद्र सिंह धोनी की एक खासियत थी कि शांत रह के इनके डिसीजन सटीक होते थे, जो कि इंडिया को हमेशा मैच जिताया करते थे। Okay, he made his debut in the one day international in December 2004. Debut मतलब फर्स्ट टाइम इन्होंने कब खेलना शुरू किया था और वो वनडे में किया था, वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में किया था दिसंबर 2004 में। During Dhoni's captaincy, the Indian cricket team won the highest rank in all formats. That's very true. Dhoni की कैप्टेंसी में चिल्ड्रन, इंडिया की जो क्रिकेट टीम थी उसने हाईएस्ट रैंक लिए थे सारे फॉर्मेट्स में, वो चाहे टी ट्वेंटी हो, वो चाहे वनडे हो, वो चाहे टेस्ट मैच हो, इंडिया सब में ऊपर आती थी, टॉप रैंक करती थी अंडर धोनी's कैप्टेंसी। और इसलिए धोनी को कहा जाता है successful captain of Indian cricket team. इनका रिटायरमेंट लेना एक बहुत बड़ा झटका था इंडियन क्रिकेट टीम के लिए, क्योंकि चिल्ड्रन ऐसा कैप्टन बार-बार नहीं मिलता है, and he is Mahendra Singh Dhoni. Next is your Ricky Thomas Ponting from Australian cricket team. Born 19th December 1974, is an Australian cricket coach, commentator and former cricketer. ठीक है, तो जो अच्छे प्लेयर्स होते हैं उनको टीम कभी भी जाने नहीं देना चाहती, रोक के रखती है। इसलिए ऐसे ही जैसे वसीम अकरम को कमेंटेटर बना दिया, कोच बना दिया कि आप सिखाओ नए लोगों को, उसी तरह से रिकी पॉन्टिंग भी क्या है चिल्ड्रन, क्रिकेट के लिए खेलते थे ऑस्ट्रेलिया की टीम से, अब कमेंटेटरिंग करते हैं और साथ ही साथ कोच भी करते हैं ऑस्ट्रेलिया की टीम के लिए। Okay, Ponting was captain of the Australian national team during its golden era between 2004 and 2011 in Test cricket and 2002 and 2011 in one day internationals. तो चिल्ड्रन, पोंटिंग भी क्या रह चुके हैं, कैप्टनसी कर चुके हैं ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम के दोनों ही फॉर्मेट्स में, 2004 और 2011 के टेस्ट क्रिकेट मैच के लिए और 2002 और 2011 वनडे इंटरनेशनल के लिए। And is the most successful captain in international cricket history. Australia के ये बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल क्या थे, कैप्टन थे। With 20 victories in 324 with 220 victories in 324 matches with a winning rate of 67.91%. तो सक्सेसफुल कैप्टन तो होना ही है। ऐसा क्रिकेटर जो 324 मैचेस में से अपनी टीम को 2020 बार जिताए, इसे क्या कहते हैं, सक्सेसफुल कैप्टन ही कहते हैं अपनी टीम के लिए। ओके, तो कितना रेट ऑफ सक्सेस था, 67.91%। He is widely considered to be one of the best batsmen of the modern era. और चिल्ड्रन, इसलिए इन्हें मॉडर्न एरा का सबसे ज्यादा सक्सेसफुल और ग्रेटेस्ट बैट्समैन कहा जाता है। तो he was a batsman children, used to play from Australian cricket team, successful captain जिन्होंने 324 मैचेस में से 220 मैचेस अपनी टीम को जिताए। वनडे भी खेला करते थे और टेस्ट क्रिकेट भी। रिकी पॉन्टिंग जो आज की डेट में कमेंट्रिंग करते हैं, कोच करते हैं। Clear? Okay. So children, the first question is, pictures of some of the top cricketers are given below. Read the clues and identify these players. तो कुछ पिक्चर्स तो मुझे शायद आपको हिंट पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपने पिक्चर देख के समझ लिया होगा कि इनका नाम तो ये है, लेकिन अगर हिंट पढ़ लोगे तो आगे कभी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ गया तो आप बता पाएंगे कि भाई पर्सनालिटी, फेमस पर्सनालिटी का नाम क्या था। साथ में तो आपको दिए गए हैं हेल्प बॉक्स भी, तो हेल्प बॉक्स हो, हिंट हो और पिक्चर हो तो क्वेश्चन सॉल्व करने में हो जाता है बड़ा मजा। क्लियर? तो चलिए पढ़ते हैं पहला हिंट जो कि है इस पर्सनालिटी के लिए। First cricketer to surpass 18,000 runs in one day international cricket. पहला क्रिकेटर, ओके, पहला क्रिकेटर दुनिया का कौन था जिसने इंटरनेशनल क्रिकेट में 18,000 रन्स बनाए हैं चिल्ड्रन? तो चिल्ड्रन उनका नाम बताने की शायद मुझे जरूरत ही ना पड़े क्योंकि the name of this cricketer is Sachin Tendulkar, जिन्हें क्रिकेट का देवता भी कहा जाता है भारत में।
Right? So Sachin Tendulkar is the one children who surpassed 18,000 runs in one day international cricket, जो कि बहुत बड़ी बात होती है, है कि नहीं? इंटरनेशनल क्रिकेट में 18,000 रन क्रॉस करना चिल्ड्रन बहुत बड़ी बात होती है, जो कि मास्टर ब्लास्टर sachin tendulkar ने कर दिखाया था। तो क्या लिखेंगे हम? हम लिखेंगे sachin tendulkar. Got it? Okay, तो कभी भी अगर क्वेश्चन उल्टा आता है कि आपको पिक्चर नहीं दी गई है और आपको सिर्फ, अ, क्वेश्चन दिया है और आपको आंसर बताना है, तो ध्यान रखिएगा कि sachin tendulkar ही वो पहले क्रिकेटर थे जिन्होंने 18,000 रन वनडे इंटरनेशनल में सरपास किया था। Okay, now next question, first cricketer to take hattrick in test cricket. पहले क्रिकेटर बताइए। देखिए उसके बाद तो क्रिकेटर्स बहुत हो जाते हैं, लेकिन वो पहला जो पहला आपका गोल होता है उसको क्रॉस करना चिल्ड्रन बहुत बड़ी बात होती है। एक बार वो रिकॉर्ड जब कोई तोड़ देता है तो फिर बहुत सारे लोग उसको तोड़ने की कोशिश करते हैं और फिर कर भी लेते हैं, लेकिन पहला जो रिकॉर्ड होता है वही जो तोड़ना, उसे कहते हैं बहुत बड़ी बात। तो ये जो क्वेश्चन है वो भी कुछ ऐसा ही है, फर्स्ट क्रिकेटर बताना है, पहला वो क्रिकेटर जिसने हैट्रिक लिया था टेस्ट क्रिकेट में। टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक लेना मतलब आप सोचिए कितना फाइनेस्ट बॉलर होगा जिसने पेफर, अ, टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक लिए थे। तो क्या नाम है इन फेमस पर्सनालिटी का children? The options are in front of you. The right answer is Fred Spofforth. Okay, the answer is Fred Spofforth, जो कि चिल्ड्रन बहुत फाइनेस्ट बॉलर थे, बहुत ही शानदार बॉलिंग करते थे और इस उनकी इसी टेक्निक के कारण, उनकी इसी अच्छी क्वालिटी के कारण उन्होंने टेस्ट क्रिकेट में पहली बार हैट्रिक लिया था, जो किसी ने भी नहीं किया था। And he was Fred Spofforth. Okay, next question, first player from Australia. तो यहाँ पर बता दिया गया है कि भाई ये जो पहले प्लेयर हैं वो कहाँ से थे? ऑस्ट्रेलिया से। To take 2020 international hat-trick. तो जो 2020 मैचेस में पहला कौन वो प्लेयर था जिसने हैट्रिक लिया था, माने ये भी क्या थे? बॉलर थे, है ना, बढ़िया बॉलिंग करते थे, शानदार बॉलिंग करते थे और कहाँ से बिलोंग करते हैं? ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं और वो पहले प्लेयर हैं जिन्होंने 2020 मैचेस में हैट्रिक लिया था। Children, who is this personality? So he is a very famous Australian cricketer children, Brett Lee. Okay, he is Brett Lee children.
Very famous Indian, uh, Australian cricketer जो कि पूरी दुनिया में मशहूर है अपनी बॉलिंग के लिए और पहले वो प्लेयर थे जिन्होंने 2020 इंटरनेशनल क्रिकेट में हैट्रिक लिया था। Okay, next one, first cricketer to play 400 one day international matches. अब आपको फिर से आ गया क्वेश्चन कि वो पहले क्रिकेटर का नाम बताओ जिसने 400 रन, 400 वनडे इंटरनेशनल मैचेस खेले हैं, 400 ओडीआई खेला है। कौन है ये personality? And he is from Sri Lanka. So ये तो पता चल गया कि ये प्लेयर कहाँ से है, श्रीलंका से है चिल्ड्रन। और इन्होंने कितने ओडीआई खेले हैं अपने पूरे करियर में? 400 ओडीआई खेला है। सो चिल्ड्रन, ये है aggressive batsman of team Sri Lanka जो दो डिकेड से श्रीलंका की टीम में थे और श्रीलंका की पावर बने हुए थे। इनका नाम है जय सूर्या। ओके, जय सूर्या, जिनके चौके छक्के जब लगना शुरू होते थे तो रुकने का नाम नहीं लिया करते थे। Okay, so very finest player of Sri Lanka children, Jayasuriya, जिन्होंने 400 वनडे इंटरनेशनल मैचेस अपने पूरे करियर में खेले हैं। Okay, clear. Next one, first player in first class cricket history. पहला प्लेयर चिल्ड्रन अपने फर्स्ट क्लास हिस्ट्री क्रिकेट में जिसने 500 स्कोर किए थे अपनी इनिंग्स में। अरे बाप रे, फर्स्ट क्लास क्रिकेट मैच में 500, वो भी नॉट आउट थे चिल्ड्रन, स्कोर किए थे। What is the name of this personality who played, used to play from the team West Indies? So children, he is none other than the greatest player of West Indies, that is Brian Lara. Okay, Brian Lara, जो कि 500 नॉट आउट रहे थे चिल्ड्रन फर्स्ट क्लास क्रिकेट में अपनी इनिंग्स में। So the first player in first class cricket history to score 500 runs in an innings, Brian Lara from West Indies. Next one, first player to take 500 wickets in one day international. तो चिल्ड्रन ये भी फर्स्ट प्लेयर थे और इन्होंने 500 विकेट लिए। फर्स्ट प्लेयर जिन्होंने 500 विकेट्स लिए थे वनडे इंटरनेशनल मैचेस में, ओडीआईज में वनडे इंटरनेशनल जो मैचेस होते हैं उसमें 500 इन्होंने विकेट्स लिए थे और he is the first cricketer who did this thing children. What is the name of this person? So children, the name of this person is Wasim Akram, who used to play from the team Pakistan. ठीक है, so very good bowler children, Wasim Akram.
वसीम अकरम, जिन्होंने 500 विकेट्स लिए थे अपने करियर में वनडे इंटरनेशनल मैचेस में। Okay, next one, Write the names of the captains and the country they represent. तो चिल्ड्रन, अब आपके सामने कैप्टन्स की पिक्चर्स दी जाएगी। कैप्टन्स क्या होते हैं? जो टीम को लीड करते हैं, है कि नहीं? हर टीम के कैप्टन्स होते हैं, कैप्टन की सबको सुननी पड़ती है, कैप्टन ही सारे डिसीजंस लेता है, कैसे खेलना है, कैसे खड़े होना है, कौन सी पोजीशन लेनी है, अब कौन बॉलिंग करेगा, अब कौन बैटिंग करेगा, ये सब कैप्टन डिसाइड करता है। तो अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें आपके पास में सारे कैप्टन्स की फोटोज रहेंगी। यहाँ पे बहुत सारी लिस्ट दी हुई है, हेल्प बॉक्स दिया हुआ है। आपको चिल्ड्रन उन कैप्टन को पहचानना है और कौन सी कंट्री से ये कैप्टन खेला करते थे वो बताना है। तो पहली पिक्चर किसकी है? तो पहली पिक्चर I know आपको पता है, क्योंकि ये जो कैप्टन थे वो चिल्ड्रन इंडिया के कैप्टन थे और इनके ही कैप्टनसी में इंडिया ने पहला वर्ल्ड कप जीता था 1983 में। What is the name of this cricketer? So children, the name of this cricketer is all-rounder Kapil Dev. Okay, Kapil Dev, जिन पे बायोग्राफी ऑटोबायोग्राफी बन चुकी है children. So Kapil Dev the most successful captain of India, जिनके कैप्टनसी में इंडिया ने पहली बार वर्ल्ड कप जीता था। Okay, so Kapil Dev from which country? India. Okay, India. हाल फिलहाल इनके ऊपर रिसेंट मूवी बनी हुई थी कि किस तरह से इन्होंने कौन-कौन सी स्ट्रैटेजीज और किस प्रकार की टेक्निक से पूरे इंडिया की टीम को मोटिवेट किया था और वर्ल्ड कप अपने देश में लाया था, जब लोगों को उम्मीद भी नहीं थी, जब there was like least expectations from the Indian cricket team, इतने फंड्स भी नहीं हुआ करते थे इंडिया के पास पे, बट स्टिल इनने जो सोच लिया, जो ठान लिया, वो तो बस करके दिखाना था और इंडिया को फिर उन्होंने वर्ल्ड कप जिताया और हमारे देश में पहली बार वर्ल्ड कप आया। कपिल देव जो कि बहुत अच्छे बॉलर थे और साथ ही साथ बैटिंग भी किया करते थे। He was allrounder children. Okay, so Kapil Dev, country India. Okay, now the next picture of which is which cricketer children? कौन से क्रिकेटर हैं ये? So I will give you the hint that this cricketer, this captain belongs from Sri Lanka. तो श्रीलंका से बिलोंग किया करते थे, the very successful captain of Sri Lanka children, जिनके कैप्टनसी में 1996 में श्रीलंका ने अपना पहला वर्ल्ड कप जीता था। The name of this captain is Arjuna Ranatunga. Okay, so children, ये एक फेमस क्रिकेटर भी थे और हाल फिलहाल में अब ये पॉलिटिशियन भी है। सो अर्जुना रानातुंगा।
And he belongs from which team? He belongs from the team Sri Lanka. इनकी कैप्टनसी में श्रीलंका को एक हिम्मत आई थी, एक जोश आया था और चिल्ड्रन उसके बाद श्रीलंका की टीम उभर के आई थी, राइट right? क्योंकि चिल्ड्रन इनकी कैप्टनसी बहुत अच्छी थी, जितने भी टीम मेंबर्स थे क्रिकेट टीम में श्रीलंका के वो सब मोटिवेटेड थे, हाईली ओवरपावर्ड थे और इनकी टीम ने फिर बहुत सारे कप्स एंड ट्रॉफीज जीते, including the World Cup in 1996। He is Arjuna Ranatunga from Sri Lanka. Okay, next one. Now who is he? What is the name of this famous cricketer? A good batsman from which team? जो कैप्टन रह चुके थे children. The name of this man is, the cricketer is Allan Border, जिसे हम AB के नाम से भी जानते हैं, जो अब कमेंटेटर हैं। Okay, so Allan Border from Australia. Very famous batsman children. Left hand batsman from Australia. Okay, Allan Border, जिन्हें हम एबी के नाम से, शॉर्ट नेम से भी जानते हैं, these days he is commentator. Okay, he is a commentator. Allan Border from Australia. Next one. Now, who is he? And ये कौन सी टीम के कैप्टन रह चुके हैं? So children, the name of this captain is Clive Lloyd. Okay, and he used to play from West Indies और इनके कैप्टनसी में वेस्ट इंडीज ने काफी कप्स एंड ट्रॉफीज जीती हैं क्रिकेट में। ओके, सो क्रिकेट की दुनिया के सक्सेसफुल कैप्टन वेस्ट इंडीज के Clive Lloyd. Okay, from which team? West Indies guys. West Indies के famous captain Clive Lloyd. Okay, clear children? तो प्लीज आप पिक्चर्स भी गौर से देखिए और नाम भी, क्योंकि हो सकता है कि पिक्चर कुछ और दिखा दिया जाए और नाम कुछ और बताए तो फिर आप कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। Then you must remember them by their face as well as the country they use to they belong and the name and what they have done in the cricket history. That is more important to know about it, right? So Clive Lloyd from West Indies. Now the next one, तो ये तो सभी को पता होगा, ज़्यादा मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। इंडिया के सक्सेसफुल कैप्टन चिल्ड्रन, जिनकी कैप्टनसी में इंडिया ने सबसे ज़्यादा मैचेस जीते हैं, कप्स जीते हैं, ट्रॉफीज जीते हैं, इनके नाम पर भी वर्ल्ड कप है चिल्ड्रन। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी इनके नाम पर शामिल है। अपने पेशेंस लेवल और अपने इस शांत स्वभाव के लिए फेमस कैप्टन का नाम है महेंद्र सिंह धोनी, जो कि बिलोंग करते हैं इंडिया से, right? So M S Dhoni.
From, आप बोलो कि ये भी कोई बात बताने वाली है। Obviously from India, the most successful captain जिन्हें हम आज भी याद करते हैं और इनका रिटायरमेंट शायद पूरी दुनिया को था चलो, क्योंकि इनकी जो एक स्ट्रैटेजी थी शांत स्वभाव में इतनी बढ़िया बढ़िया डिसीजंस लेने की, वो शायद किसी भी कैप्टन के अंदर नहीं देखने को मिली और शायद ना मिलेगी भी। So Mahendra Singh Dhoni from India, the most successful captain of India. Okay, yes, who is he? What is the name of this famous captain, children, and from which country he belongs? So the name of this famous captain cricketer is Ricky Ponting, children. Okay, बहुत मैचेस जिताए हैं इन्होंने अपनी टीम को। भाई कौन सी टीम से खेला करते थे? Anyone? Anyone has an idea about him? Belongs from Australia. कहाँ से थे ये? Australia. Okay. Very famous captain of Australia, children, Ricky Thomas Ponting. Okay, golden era जब ऑस्ट्रेलिया बहुत ज़्यादा अपने पीक लेवल पे थी cricket world में, हिस्ट्री में, उसके कैप्टन रह चुके हैं आपके Ricky Thomas Ponting from Australia. Okay, next one, who is he children? तो अब आपको लग रहा होगा कि ये कौन है, काफी ओल्ड है, but who is he? So very famous cricketer children, and the name of this famous cricketer is Imran Khan, जो आज की डेट में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं children. So Imran Khan from Pakistan. Okay, तो ये बहुत फेमस कैप्टन रह चुके हैं, काफी अच्छा क्रिकेट खेला करते थे। Imran Khan from which team? Pakistan. Okay, तो हम सब कैप्टन्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, तो प्लीज़ ध्यान रहें कि यहाँ पे कैप्टन्स के बारे में आपको बताया जा रहा है कि उन्होंने अपनी टीम को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया, पूरी दुनिया में क्रिकेट जगत में इतना फेमस बना दिया, isn't it? So Imran Khan from Pakistan, right. Now who is he, which captain is this children? तो वंस अगेन मैं आपको हिंट दे देती हूँ कि ये जो फेमस कैप्टन है ये चिल्ड्रन ऑस्ट्रेलिया के हैं। ओके, और इन्होंने ज्वाइन किया था क्रिकेट खेलना 1985 में, 90s के टाइम पे ये काफ़ी फेमस कैप्टन, कैप्टन रह चुके हैं, कैप्टनसी कर चुके हैं अपनी टीम के लिए। The name of this cricketer is Steve Waugh. Okay, the name of this cricketer from Australia is Steve Waugh children. Okay, so he was right hand batsman, अपनी फील्डिंग के लिए भी फेमस रह चुके हैं चिल्ड्रन, तो उनका नाम है Steve Waugh, very famous captain of Australia.
Steve Waugh from Australia. Australia से काफ़ी ज़्यादा फेमस कैप्टन्स निकले हैं चिल्ड्रन, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की जो क्रिकेट टीम रही है वो हमेशा से काफ़ी मजबूत रही है, स्ट्रांग रही है। वही कारण है कि कैप्टन्स भी काफ़ी अच्छे निकले हैं। ओके, बहुत से ऐसे कैप्टन्स हैं जो आज की डेट में कमेंटेटर कर कमेंटेटरिंग कर रहे हैं, कोच कर रहे हैं। रिकी थॉमस पॉन्टिंग कोच करते हैं अपनी ऑस्ट्रेलिया की टीम को, तो काफ़ी बढ़िया उनके प्लेयर्स हुआ करते थे और टिल डेट ऑस्ट्रेलिया की टीम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। So he is Steve Waugh children, जो नाइन्टीज़ के टाइम पे काफ़ी फेमस कैप्टनसी कर चुके हैं अपनी टीम ऑस्ट्रेलिया के लिए। ओके, सो चिल्ड्रन ये थी आपकी exercise of chapter cricket world, जहां पे हमने क्रिकेट जगत की ही बातें करी हैं, कुछ क्रिकेटर्स के बारे में पढ़ा, कुछ क्रिकेटर्स के एक्सरसाइजेस करी और फिर बाद में हमने कैप्टन्स के बारे में भी जाना, right. So children please remember the names of these famous captains, क्योंकि काफ़ी बार इस तरह के क्वेश्चन जीके में आते हैं तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रहेंगे हेल्पफुल। तो यहीं पे ये टॉपिक को समाप्त करते हैं cricket world का। अब चिल्ड्रन Magnet Brains के बारे में भी आपको कुछ बताना चाहेंगे, वो ये कि Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जो देता है किंडरगार्टन से लेके ग्रेड ट्वेल्व तक free videos and free education, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, बिना किसी कॉस्ट के, बिना किसी कूपन कोड के, hundred percent free quality free education. साथ में Magnet Brains आपको डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज भी प्रोवाइड करता है, जैसे कि CBSE, NTSE, Olympiad, CUET, spoken English courses. तो आपको जो भी कोर्सेज करना है आप फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और कोर्सेज का आनंद उठा सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को तगड़ी और स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको मैग्नेट ब्रेन से जुड़ी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जानकारियां चाहिए तो आप हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं फेसबुक, इंस्टा पे एंड ट्विटर पे, और हमारे साथ लिंक अप रह सकते हैं हमेशा। तो चिल्ड्रन जुड़े रहना Magnet Brains के साथ और नेक्स्ट वीडियो के लिए बिल्कुल तैयार रहना, क्योंकि हम एक ऐसे एक्साइटिंग टॉपिक लेकर आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए Magnet Brains को क्या करना है, फॉलो करना है, सब्सक्राइब करना है, क्योंकि Magnet Brains देता है किंडरगार्टन से grade twelve free videos and free education. Thank you.